36 गड़ के दंतेवाडा में एक बड़ा नकसली हमला यहां पर हुआ है अरनपुर मार के तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं वहां की एक बड़ा आईडी धमाका यहां पर नकसली उने किया था घात लगा कर इस हमले को अंजाम दिया गया ऐसा साफ नजर आ रहा है यहां पर ज रोधी अभियान के लिए अरनपुर गया था और तलाशी के बाद लोटते वक्त नकसली उने इस हमले को अंजाम दिया है आपको बता दें यह जो अरनपुर इलाका है यह चतिसगर तेलंगाना और ओडिशा की सीमा के पास है यह इलाके में काफी घने जंगल बताया जाते ह और किसी तरह के मूव्मेंट की जानकारी मिलना यहां पर आसान नहीं होता है और कही न कहीं इस सब चीजों का नकसली उने यहां पर साफ तोर पर फायदा उठाया है तो नकसली के खिलाफ एक बड़ा अभियान चतिसगर और जारखन जैसे राज्यों में चलाया गया नकसल प्रभावत इलाकों में सफलता भी हासिल हुई लेकिन कहीं न कहीं नकसली जो हैं अपने वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे हैं अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं और उसमें वो स्फुराक में रहते हैं कि एक छोटा सा उन्हें मौका मिले और इस तरह के ह अमलों को वो अंजाम देते हुए नजर आते हैं। एक बहुत ही दुर्भागेपुर घटना हुई है। इसमें हमारे ग्यारा जवान की सहादत हुई है। मैं सभी जवानों को अपनी विनम्र सद्धानजली अर्तित करता हूँ। उन परिवारों के प्रति अपनी गहरी सोकसवेतना ब्यक्त करता हूँ। और ये इस बात का जुवलंत प्रमार है। कि 36 गड़ में फिर से तेजी के साथ में नकसलवाद की गतिविद्या बढ़ रही है। हमारे जवान माले जा रहे हैं। उनकी सहाधत हो रही। उस सेत्र के निरी है और गरीब लोग बेकसूर लोग नकसलवादियों की भेट चड़ रहे है। 37 गड़ की सरकार को, राज्य सरकार को, भुपिष सरकार को नकसलवाद के खिलाब, माववाद के खिलाब कोई निरनायक लड़ाई लड़ने की आवस्तता है। और पूरा बस्तर भे करांग थे। लोगों में भे और दर का माहूल है। राज्य सरकार की जुम्यदारी है कि भे मुक्त परसासन लोगों को मिले। और इसके लिए नकसलवाद के खिलाब में कोई कारगर कदम उठाने की आवस्तता है। जी, तस्वीरें हमने यहाँ पर नारायन चंदिल साब देखी, देख रहे हैं हम जहाँ पर एक बहुत बड़ा गड़ा यहाँ पर हुआ है। तो ऐसे में DRG जो यहाँ पर लोहा ले रहा है नकसलियों के खिलाफ उनको एक बड़ा जटका यहाँ पर लगा है क्योंकि यह तलाशी अभियान करके ही लौट रहते नकसलियों के खिलाफ और उसके बाद वो इस हमले की चपेट में आए है। जी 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 निश्चित रूफ से बहुत दुर्भाग्य पून घटा है और ऐसी घटनाओं के पुन्रावित्ति ना हो इसके लिए सरकार को कठोर कदम उठाने के आवस्तक्ता है। जितने भी हमारे जवान सहीद हुए हैं उन सब के प्रति हम अपनी गहरी सोकसव इदना प्यक्त करते हैं उन्हें अपनी विद्वर्भा सद्धा सुमन अर्पित करते हैं और फिर से सरकार से ये मांग करते हैं कि कोई ने कोई कठोर कदम उठाए शुक्रिया चंदेल साब आप हमसे जुड़े यहाँ पर तो यहाँ पर नेता प्रतिपक्ष्य चंदेल साब वो कह रहे हैं कि एक निर्णायक लड़ाई अब चंदेल में लकसलियों के खिलाफ लड़ने की जरूरत है हमारे साथ चंदेल बीजेपी के अध्यक्ष अरुन साहब भी जुड़ गए हैं अरुन साहब साब शुक्रिया आपने वक्त निकाला आपकी पहली प्रतिक्रिया मैं यहाँ पर जानना चाहूंगी क्योंकि दस जवानों की हमारे शहादत हुई है यहाँ पर जी हमने आज शत्तिर गर्महतारी के ग्यारा बेटों को खोया है और घटना का द्रिश्ट देखकर मन भर आ रहा है इस घटना की जितनी निंदा की जाए जिसनी घटना की जाए उतनी कम है मैं इन वीर सहीदों के प्रती अपनी विनमर सथांजली अर्पित करता हूँ प्रदा सुमन अर्पित करता हूँ इनके परिजनों के प्रती अपनी कहरी संवेदना वेट करता हूँ निस्टे दुख से राजी सरकार लगातार जो दावे कर रही थी आज लगातार राजी सरकार के दावों की पॉल खुली है और इतनी बड़ी घटना आज हुई है भी थोड़े दिन पहले बीजापूर के विधायत के काफिले पर हमला हुआ था उसके कुछ दिन पहले हमने नावा के हमने नक्सलवाद को नियंद्रित किया है उनके दावों को पॉल खोलती है आज जब हमने चतिरगड के शक्तिरगड महत्यारी के ग्यारा बेटों को खोया है तो आज ये संकल्प करने का उसार है कि शक्तिरगड में हम सांती बहाल कैसे करेंगे और बस्तर के लोग आज परिशाल है अनेक निर्दोस लोगों को अपनी जान दोनी पड़ रही है